यहाँ एक नया टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे, डेंटल प्रोडक्ट। डेंटल प्रोडक्ट में कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो हम उसको एक्सप्लेन करेंगे, जैसे anticaries एजेंट है, dentifrices है, abrassives हैं, डिसेंट desensitizers हैं और माउथ वॉश है। इसके साथ साथ what is tooth decay और dental caries, इसको एक्सप्लेन करेंगे। dental fluorosis उसको एक्सप्लेन करेंगे कि dental fluorosis क्या है। ये टॉपिक उसके साथ इससे रिलेटेड जो कंपाउंड्स हैं, anticaries एजेंट में sodium fluoride है, stannous fluoride है, ऐसे ही dibasic calcium phosphate है और सोडियम मेटाफॉस्फेट है, strontium chloride है, zinc chloride है। ये कंपाउंड्स, उसके केमिकल फार्मूला, उसके यूजेस हम इसमें कवर करेंगे। डेंटल प्रोडक्ट अगर इसको एक्सप्लेन किया तो हम बोल सकते हैं dental products are the product which are use in the treatment of various problem associated with tooth. Dental products are the product और dental products are the agent which are used for the treatment of various problem associated with tooth. कि डेंटल प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट है जो दांतों से रिलेटेड डिफरेंट प्रॉब्लम्स जो दांतों से एसोसिएट है उसको सही करने के लिए जो एजेंट यूज़ करते हैं हम उसको डेंटल प्रोडक्ट बोलते हैं। अब इसमें इसको अगर देखेंगे कि common problem associated with tooth are the formation of cavities. The common problem associated with tooth are the formation of cavities, cleaning of tooth and reduction of shining over the tooth. कि ये डिफरेंट प्रॉब्लम्स हैं जो अपने दांतों से एसोसिएट है। सबसे पहले जो है वो कैविटीज़ का फॉर्मेशन। कैविटीज़ कहते हैं कि दांत अगर ख़राब हो गए तो उसमें जो होल फॉर्म हो जाता है और सुराख हो जाता है, तो इसको कैविटी फॉर्मेशन, जिसको कैरीज फॉर्मेशन भी बोलते हैं, द फॉर्मेशन ऑफ कैविटीज़। के दांतों में सबसे पहला प्रॉब्लम ये होता है कि दांत ख़राब होते हैं और उसमें होल फॉर्म हो जाता है, कैविटीज़ फॉर्म हो जाती हैं, जिसको कैरीज भी बोलते हैं, द फॉर्मेशन ऑफ कैविटीज़। दूसरा क्लीनिंग ऑफ टूथ, के दांतों की सफाई, ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि दांतों की सफाई एक प्रॉब्लम है। उसके साथ साथ reduction of shining over the tooth, कि दांतों के ऊपर से जो शाइनिंग होती है, कोई चीज़ अगर आ, हम देखें कि कुछ पर कोई लोग ऐसे रहते हैं जो खर्रा यूज़ करते हैं और कुछ दूसरे गुटखा पान वगैरह यूज़ करते हैं, तो उसकी वजह से दांतों की जो शाइनिंग है वो ख़त्म हो जाती है, उसका वाइटनेस ख़त्म हो जाता है और उसका शाइनिंग के अंदर बहुत ज़्यादा कमी आ जाती है, येलोइश टीथ दिखते हैं। तो ये ये एक प्रॉब्लम है। तो इससे पहले ये प्रॉब्लम को डिस्कस करने से पहले और इससे जो रिलेटेड टर्म्स हैं उसको डिस्कस करने से पहले हम इसको देखेंगे कि इसमें जो दांत का जो स्ट्रक्चर है उसको बहुत समझना बहुत ज़रूरी है कि दांत का स्ट्रक्चर अगर हम समझ जाएंगे तो हमको एक जनरल आइडिया हमको मिल जाएगा। तो उसमें जो है ये दांत जो है वो एक ऐसा टिश्यूज़ है जिसका मेन कॉन्स्टिट्यूएंट जो है वो कैल्शियम है। तो it contain a three layer of calcified tissues. This main tooth it is composed of three layer of calcified tissues. कोई भी दांत है ये तीन लेयर से बना हुआ एक कैल्सिफाइड टिश्यू होता है, कैल्सिफाइड टिश्यू होता है, तीन लेयर से बना हुआ एक कैल्सिफाइड टिश्यू होता है।
इसमें सबसे पहला जो ऊपर वाला पोर्शन है जो बाहर से नज़र आता है, जो वाइट है और हार्ड है, white is extremely hard covering जिसको बोल सकते हैं, इसको एनामल बोलते हैं। इसका जो मेन पोर्शन है वो एनामल है, जो बाहर से हमको नज़र आता है वो एनामल है। जो एक्सट्रीमली हार्ड आउटर कवरिंग बोल सकते हैं, क्राउन पोर्शन जो बोल सकते हैं कि बाहर से एकदम हार्ड वाला पोर्शन है जिससे आदमी चबा चबा कर कोई चीज़ खाता है, तो ये एनामल है। और एक पोर्शन वो है जो गम के अंदर फिक्स है, जिसको उसके दांतों के रूट बोलते हैं, उसको सीमेंटम बोलते हैं। Portion of the, uh, tooth fix in the gum, cementum, it is a portion of the gum, uh, portion of the tooth fix in the gum, के दांतों का वो पोर्शन जो मसूड़ों के अंदर फिक्स होता है उसको सीमेंटम बोलते हैं। और एक थर्ड पोर्शन ऐसा वो रहता है जो क्या, ये भी एक कैल्सिफाइड पार्ट है दांत का, जो एनामल और पल्प के बीच में रहता है। एनामल के और पल्प के जो नरम पोर्शन है उसके बीच में एक पोर्शन होता है जिसको डेंटाइन वाला पोर्शन बोलते हैं, जिसके अंदर डेंटाइन वाले पोर्शन में ब्लड कैपिलरीज होती है और, अ, ब्लड वेसल्स होती है। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। एक तो एनामल है जो बाहर का आउटर कवरिंग है, हार्ड कवरिंग है, ये भी कैल्सिफाइड टिश्यूज़ हैं। एक सीमेंटम है जो दांतों की रूट है, जड़ें हैं, जो गम के अंदर फिक्स होती है। और एक जो है पोर्शन जो है वो जो एनामल और पल्प के बीच में होता है, एनामल, एनामल और पल्प के बीच में होता है, नरम पोर्शन के बीच में होता है, जिसको डें-, डेंटाइन वाला पोर्शन बोलते हैं। ये तीन इंपॉर्टेंट पोर्शन दांतों के अंदर होते हैं। अब इसके अंदर हम देखेंगे, जैसे हमने बताया कि the common problem associated with tooth are, जो कॉमन प्रॉब्लम जो दांतों से एसोसिएट है, पहला है फॉर्मेशन, फॉर्मेशन ऑफ कैविटीज़, कि कैविटीज़ का फॉर्मेशन हो जाता है, या कैविटीज़ जैसे भी बताया, कैरीज जिसको बोलते हैं, होल फॉर्म हो जाता है, दांत ख़राब हो जाते हैं, कीड़ लग जाता है, उसको कैविटीज़ बोलते हैं या कैरीज बोलते हैं। दूसरा क्लीनिंग ऑफ टूथ, दांतों की सफाई का भी एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। और reduction of shining over the tooth, के दांतों के ऊपर से जो शाइनिंग है वो ख़त्म हो जाती है। तो वो प्रोडक्ट जो ये सारे प्रॉब्लम के लिए यूज़ होता है उसको डेंटल प्रोडक्ट बोलते हैं। The product और the agent which is use in the various problem associated with tooth are known as dental product. अब इसको, अब ये जो डिफरेंट प्रोडक्ट हैं इसके खास, खास टर्म्स हैं, उस टर्म्स टर्मिनोलॉजी को हम देखेंगे। एक तो anticaries एजेंट, जो एग्जाम में exam, examination point of view से इसको पूछता है। एक तो anti caries agent, anti caries agent हम बोल सकते हैं the agent which prevent the tooth decay और dental caries. Anti caries, the agent which prevent tooth decay और dental caries are called anti caries agent, कि वो एजेंट जो दांतों के सड़ने को या दांतों की कैरीज फॉर्मेशन को या दांतों में जो कैविटीज़ फॉर्म होती है उसको रोकने के लिए जो एजेंट यूज़ करते हैं उसको anticaries एजेंट बोलते हैं। anticaries एजेंट कि वो एजेंट जो दांतों के सड़ने को रोकते हैं या ख़राब होने को रोकते हैं, या जिसको हम कैरीज बोलते हैं, या कैविटी, कैविटी होल फॉर्म होने को उसको, उसको दूर करने के लिए यूज़ करते हैं, उसको बोलते हैं anticaries agent. Simple way में इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। The agent which prevent the tooth decay और dental caries are called anti caries agent. The agent which prevent tooth decay और dental caries, the agent which prevent tooth decay और dental caries are called as anti caries agent. Example इसमें sodium fluoride और stannous fluoride हम लिख सकते हैं। sodium fluoride और stannous fluoride हम इसके अंदर लिख सकते हैं कि, अ, as a anticaries agent हम इसको यूज़ करते हैं। दूसरा टर्म जो है dentifrices. Dentifrices, तो dentifrices ये ऐसे कंपाउंड्स हैं, ऐसे एजेंट हैं जो दांतों की सरफेस को क्लीन करने के लिए यूज़ करते हैं। ये वो एजेंट है, dentifrices वो एजेंट है जो दांतों की सरफेस को क्लीन करने के लिए यूज़ करते हैं, यानी दांते, दांतों की सरफेस को क्लीन करने के लिए जो एजेंट यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं dentifrices. इसके अंदर जो दो प्रॉपर्टी रहती है dentifrices के अंदर, कुछ dentifrices ऐसे रहते हैं जिसके अंदर एब्रेसिव प्रॉपर्टी भी रहती है। एब्रेसिव प्रॉपर्टी इसको बोल सकते हैं, जैसे कि सैंड पेपर होता है, जब हम उसको, अ, कोई लोहे पर या किसी पे जंग लगता है तो उसको घस के उसको निकालते हैं, तो ये एब्रेसिव प्रॉपर्टी है कि किसी चीज़ पर से स्टेन को या स्पॉट फॉर्मेशन हो गया दांतों पे, तो उसको निकल-, क्लीन करने के लिए, उसको रिमूव करने के लिए यूज़ करते हैं। कभी-कभी डायरेक्टली एंटी dentifrices की जगह abrassives, वाटर abrassives इसको पूछता है। और क्लीनिंग एजेंट सेम मीनिंग उसके अंदर है, तो polishing agents भी, अ, कभी-कभी इसमें, अ, यूज़ होता है dentifrices के अंदर में। तो यहाँ dentifrices अगर पूछा तो इस, हम इसको सिंपल वे में एक्सप्लेन कर सकते हैं। The agent which are use to cleaning the surface of the teeth, The agent which are used for cleaning the surface of the teeth. The agent which are used for the clean, for cleaning the surface of the teeth. The agent which are used for cleaning the surface of the teeth are called dentifrices. The agent which are used for cleaning the surface of the teeth are called dentifrices. These agent have such, such, these agent have such satisfactory abrasive property. These agent have satisfactory abrasive property to remove the stain from the teeth. इसके अंदर जो है वो एक satisfactory abrasive property होती है, घस के निकालने वाली प्रॉपर्टी होती है, जो दांतों पर से स्टेन को, दांतों पर से धब्बों को और स्टेन को रिमूव करती है। तो dentifrices में हम इसको लिख सकते हैं the, the agent which are use for cleaning the surface of the teeth are called dentifrices. These agent have satisfactory abrasive property to remove the stain from the teeth. अ, इसको हम बोल सकते हैं dentifrices. इसके अंदर example dibasic calcium phosphate example लिख सकते हैं, सोडियम मेटाफॉस्फेट एग्जाम्पल लिख सकते हैं। अब इसके बाद मैं जैसे भी बताया कभी-कभी abrassives बोल सकते हैं, तो abrassives को हम बोल सकते हैं abrasives are the cleaning agent. Abrasives are the cleaning agent which are used to clean the surface of the teeth. Teeth. Abrasives are the cleaning agent which are used to clean the surface of the teeth and are used to remove the stain from the teeth. के, के इसमें abrassives को बोल सकते हैं कि ये एक क्लीनिंग एजेंट है। Abrasives are the cleaning agent which are used to clean the surface of the teeth. के abrassives क्लीनिंग एजेंट है जो स-, दांतों की सरफेस को क्लीन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं और दांतों पर जो स्टेन है उसको रिमूव करने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। क्लीनिंग एजेंट पूछा या abrassives पूछा, दोनों के लिए हम बोल सकते हैं। अब क्लीनिंग एजेंट अगर पूछ रहा है इसी चीज़ को तो कुछ वर्ड्स चेंज करके हम बोल सकते हैं the agent which are use to clean the surface of the teeth and they are use to remove the stain from the teeth because this cleaning agent have sufficient abrasive property, के क्योंकि इसके अंदर सफिशिएंट एब्रेसिव प्रॉपर्टीज़ भी होती है। अब इसके बाद एक वर्ड है polishing agents. तो polishing agents हमको मालूम है, पॉलिश करना यानी दांतों की वाइटनेस को मेंटेन करना। The agent which are used for polishing the clean teeth, the agent which are used for polishing the clean teeth, the agent which are used for polishing the clean teeth are known as polishing agent. The agent which are used for polishing the clean teeth, the agent which are used for polishing the clean teeth are called as polishing agent, and they give the whiteness to the teeth, they give whiteness to the teeth, दांतों को जो है whiteness provide, provide करता है। आ, एक, अब इसके बाद एक टर्म है डिसेंसिटाइजर। डिसेंसिटाइजर यानी दांतों के सेंसेशन को ख़त्म करना। जैसे अभी, जैसे अभी बताया कि दांतों में कैविटीज़ फॉर्म, दांत ख़राब हो जाते हैं, कैविटीज़ फॉर्म हो जाते हैं, होल फॉर्म हो जाता है। जैसे यहाँ दांतों में कैविटीज़ फॉर्म हो गई तो ये दांत कैविटीज़ फॉर्म होते होते जो वो पोर्शन एक्सपोज हो जाता है, वो पोर्शन जो एक्सपोज होता है जहाँ बारीक बारीक ब्लड कैपिलरीज होती है। जब ये ब्लड कैपिलरीज एक्सपोज होती है तो वहाँ पर सेंसेशन डेवलप होते हैं। अगर कोई ठंडा खाता है या कोई गर्म चीज़ खाता है तो सीवियर पेन होता है, सीवियर सेंसेशन डेवलप हो जाते हैं। तो उन सेंस-, उस सेंसेशन को खत्म, कम करने के लिए, वो सारे सेंसेशन को कम करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए जो एजेंट यूज़ करते हैं उसको डिसेंसिटाइजर बोलते हैं। The agent which are use to decrease the hyper sensitivity of the teeth, the agent which are use to decrease the hyper sensitivity of the teeth are called desensitizer. के वो एजेंट जो दांतों की हाइपर सेंसिटिविटी को कम करने के लिए यूज़ करते हैं, वो एजेंट जो दांतों की हाइपर सेंसिटिविटी को, हाइपर सेंसिटिव किसको बोलते हैं कि कोई ठंडा खा लिया तो सीवियर पेन हो गया। जैसे अभी बताया कि ब्लड कैपिलरी कैविटीज़, दांत ख़राब हो गए, कैविटीज़ फॉर्म हो गई, इसमें होल आ गया और ये, अम, ब्लड कैपिलरीज तक के ये होल चला गया। तो कोई चीज़ अगर हम ठंडी चीज़ खा लिया या गर्म चीज़ खा लिया तो वो डायरेक्टली, अ, ब्लड वेसल्स को और ब्लड कैपिलरीज को टच करता है, जिसकी वजह से सीवियर पेन होता है, जो से-, से-, सेंसिटिविटी दांतों की बढ़ जाती है। तो वो एजेंट जो दांतों की हाइपर सेंसिटिविटी को कम करता है उसको बोलते हैं desensitizer. The agent which are use to decrease the hyper sensitivity of the teeth are called desensitizer. The agent which are use to reduce और decrease the hyper sensitivity of the teeth are called desensitizer. They act as a local anaesthetic, they act as a local anaesthetic. उतने हिस्से को सुन करके वो अपने एक्शन को प्रोड्यूस करते हैं कि दांतों में जो सेंसेशन, सेंसेशन आ रहा है उसको सुन कर दिया तो सेंसेशन खत्म हो जाए। They act as a local anaesthetic. इसमें एग्जांपल strontium chloride है, zinc chloride है, तो ये एग्जांपल हम इसके अंदर लिख सकते हैं डी, डिसेंसिटाइजर के अंदर strontium chloride है, zinc chloride है। इसके बाद जो एक टर्म है माउथ वॉशेस। माउथ वॉशेस को हम सिंपल वे में हम बोल सकते हैं the mouth washes are the medicated liquid preparation.
कि माउथ वॉश अगर देखें, पोविडोन आयोडीन का माउथ वॉश है या लिस्ट्रीन माउथ वॉश है या और कोई माउथ वॉश है, तो माउथ को क्लीन करने के लिए, इन्फेक्शन को कम करने के लिए, बैड स्मेल मुंह में, माउथ में आती है तो इन्फेक्शन की वजह से वो स्मेल आती है, तो उस स्मेल को कम करने के लिए और गरगरा करने के लिए, थ्रोट इन्फेक्शन हो गया, माउथ इन्फेक्शन हो गया, अल्सर फॉर्म हो गए, तो ऐसी कंडीशन में जो एंटीसेप्टिक एजेंट से गरगरा गार्गल करते हैं तो उसको माउथ वॉश बोलते हैं। तो ये क्या रहता है, एक मेडिकेटेड लिक्विड प्रिपरेशन होता है which is use for cleaning the mouth. क्या है, मेडिकेटेड लिक्विड प्रिपरेशन होता है, लिक्विड होता है, मेडिकेटेड लिक्विड सॉल्यूशन होता है जो माउथ को क्लीन करने के लिए यूज़ करते हैं। तो हम माउथ वॉशेस को सिंपल वे में एक्सप्लेन कर सकते हैं। The medicated liquid preparation which are use for cleaning the mouth during pre and post operative procedure. During खास तौर से pre operative and post operative procedure में जो माउथ को वॉश करने के लिए, ऑर्गेनिज्म से फ्री करने के लिए, या माउथ में से ख़राब स्मेल को ख़त्म करने के लिए, या थ्रोट इन्फेक्शन या दूसरा इन्फेक्शन अगर हो गया और बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको कम करने के लिए जो गार्गल यूज़ करते हैं उसको हम माउथ वॉश बोलते हैं। Medicated liquid preparation, the medicated liquid preparation which are use for cleaning the mouth during pre operative और post operative procedure are called as mouth washes, उसको बोलते हैं माउथ वॉशेस। फिर से एक बार, the medicated liquid preparation which are use for cleaning the mouth during pre operative और post operative procedure are called mouth washes, उसको हम माउथ वॉशेस बोलते हैं। अब इसमें एग्जांपल हाइड्रोजन परऑक्साइड है, पोटेशियम परमैंगनेट सॉल्यूशन है, ये सब गार्गल करके और माउथ वॉश करके यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी कि what is tooth decay और dental caries, कि दांतों के सड़ना किसको बोलते हैं, ये कैरीज फॉर्मेशन किसको बोलते हैं, ये कैरीज कैसे फॉर्म होती है, दांत कैसे सड़ते हैं, क्या प्रोसीजर है जिसकी वजह से दांत में होल होते हैं, कैविटीज़ फॉर्म हो जाती है, कैरीज फॉर्म हो जाती है, जिसको dental caries बोलते हैं, tooth decay बोलते हैं, दांतों का सड़ना बोलते हैं, या कैरीज फॉर्मेशन का होना इसको बोल सकते हैं। तो ये एक डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस है। Tooth decay क्या है, dental caries क्या है, ये एक डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस है जिसमें दांतों का डीकैल्सिफिकेशन होता है, यानी कैल्शियम उसमें से धीरे धीरे रिमूव होता है, जो दांतों की हार्डनेस कम हो जाती है, दांत टूटना शुरू होते हैं और होल फॉर्म फॉर्म होना शुरू हो जाता है। ये ये फिर से कि ये एक डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस है, ये एक डिस्ट्रक्शन वाला प्रोसेस है जिसके अंदर दांतों का कैल्शियम धीरे धीरे कम होना शुरू होता है और कैल्शियम कैल्शियम क्योंकि दांतों के हार्डनेस के लिए कैल्शियम ज़रूरी है, तो कैल्शियम कम होता है, दांत टूटते हैं, होल फॉर्मेशन, कैविटीज़ और कैरीज फॉर्मेशन होती है। उसका एक मेन रीज़न है कि कुछ पेस्ट्रीज और कैंडीज़ ऐसी होती है जो स्वीट्स होता है हम खाते हैं कि अगर हमने उसको प्रॉपरली ब्रश नहीं किया तो वो दांतों के बीच में जाकर डिपॉजिट हो जाता है।
अगर हम कैंडीज़ खा रहे हैं सोते समय, अगर हमने कैंडीज़ खा लिया, कुछ पेस्ट्रीज़ खा लिया, कुछ ऐसे स्वीट्स हमने खा लिए जो, और उसको सोने से पहले क्लीन नहीं किया, तो दांतों के बीच में जाकर वो डिपॉजिट हो जाते हैं। जब दांतों के बीच में डिपॉजिट होते हैं तो वो रात भर माउथ में रहने के बाद वह वहाँ जो ऑर्गेनिजम्स का उस पर इफ़ेक्ट होता है, ऑर्गेनिजम्स का माउथ में जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उसका इफ़ेक्ट होता है और स्लोली एसिड रिलीज़ होता है। ये एसिड कैल्शियम को डिज़ोल्व करता है, ये एसिड जो है कैल्शियम को डिज़ोल्व करता है, जिसकी वजह से एनामल वाला पोर्शन जो है वो ब्रेक डाउन होता है, टूटता है और डेंटाइन वाला पोर्शन एक्सपोज हो जाता है। डेंटाइन वाला पोर्शन जो है वो एक्सपोज होता है, जिसको कैरीज फॉर्मेशन बोलते हैं। अब इसको सिंपल वे में, बहुत ही शॉर्ट वे में हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। Tooth decay is a destructive process. Tooth decay is a destructive process in which decalcification of enamel occur. कि ये एनामल का डीकैल्सिफिकेशन होता है, यानी कैल्शियम धीरे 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 रिमूव होता है, जिसकी वजह से ये एनामल का डिस्ट्रक्शन होता है, एनामल का डिस्ट्रक्शन होता है। Tooth decay is a destructive process in which decalcification of enamel occurs, in which decalcification of enamels occurs. तो फिर से इसको कि tooth decay is a destructive process in which decalcification of enamels occur. It is believed that the food particles, especially those containing fermentable carbohydrate such as candies, pastries, sweet, may lodge between the teeth, may lodge between the teeth, may deposited between the teeth, where bacteria can grow, where bacteria can grow, and by the action of bacteria on the fermentable food, and by the action of bacteria on fermentable food, the acid is produced. This acid dissolves the enamel. This acid dissolves the enamel, so the enamel break down and caries is formed. So the enamel break down and the caries is formed. हाँ, तो जिसकी वजह से एनामल टूटता है और कैरीज फॉर्म होती है। तो फिर से इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि tooth decay एक डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस है जो जिसमें दांतों का डीकैल्सिफिकेशन होता है। फूड पार्टिकल खासतौर से कैंडीज़ है, पेस्ट्रीज है, स्वीट्स है, ये दांतों के बीच में डिपॉजिट होते हैं और इन फूड फर्मेंटेबल फूड हम बोल सकते हैं, इस पर ऑर्गेनिजम्स का इफेक्ट होता है, एसिड रिलीज होता है। ये एसिड जो है कैल्शियम को डिजॉल्व करता है और कैल्शियम डिजॉल्व होने की वजह से एनामल ब्रेकडाउन होता है और कैविटीज़ फॉर्म होती है। एनामल ब्रेकडाउन होता है और कैविटीज़ फॉर्म होती है। Tooth decay is a destructive process in which decalcification of enamels occur. It is believed that the food particles, especially those containing fermentable carbohydrate such as candies, pastries and sweets, may lodge or may deposited between the teeth, where the bacteria can grow, and the, by the action of bacteria, acid is produced. This acid dissolves the enamel. This acid dissolves the enamel, so the enamel break down and caries is formed, or this causes the, uh, destruction of tooth. तो इस तरीके से दांत का डिस्ट्रक्शन होता है। तो हम इसको, अ, टू ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब एक टर्म और इंपॉर्टेंट इसके अंदर है dental fluorosis.
Fluorosis ये फ्लोराइड से बना है। हम देखते हैं कि दांतों के कैरीज फॉर्मेशन को रोकने के लिए फ्लोराइड ये एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है कि अगर टूथपेस्ट के अंदर में भी फ्लोराइड होता है, अगर फ्लोराइड रहेगा तो दांतों को ये सड़ने से रोकेगा। एक तो डीकैल्सिफिकेशन को प्रिवेंट करेगा और जो ऑर्गेनिजम्स हैं जो दांतों का डीकैल्सिफिकेशन कर रहे हैं ये उसको किल करके ये दांतों के कैरीज फॉर्मेशन को रोकता है। तो इसमें dental fluorosis को हम बोल सकते हैं कि ये एक ऐसी फ्लोराइड जो है, मैंने जैसे भी बताया फ्लोराइड ज़रूरी है, लेकिन dental fluorosis एक एबनॉर्मल कंडीशन है जिसमें अगर एक्सेस क्वांटिटी में फ्लोराइड हमने ले लिया, स्मॉल क्वांटिटी में फ्लोराइड ज़रूरी है दांतों के सड़ने को रोकने के लिए और डीकैल्सिफिकेशन को रोकने के लिए स्मॉल क्वांटिटी में फ्लोराइड ज़रूरी है, लेकिन लार्ज क्वांटिटी में जब फ्लोराइड बॉडी के अंदर इंजेस्ट होता है तो ये बोनी स्ट्रक्चर्स पर डिपॉजिट हो जाता है, दांतों पर और दूसरे बोनी स्ट्रक्चर्स पर डिपॉजिट होता है और मल्टी कलर स्ट्रक्चर और मल्टी कलर जो स्टेन जो है वो डेवलप हो जाता है। मल्टी कलर स्टेन जो है दांतों पर डेवलप हो जाता है जिसको dental fluorosis बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर एक्सप्लेन पूछा कि एक्सप्लेन the dental fluorosis, तो फिर इसको हम एक्सप्लेन करें कि जो है फ्लोराइड की क्वांटिटी बहुत कम क्वांटिटी में ज़रूरी है दांतों के अंदर कैरीज फॉर्मेशन को रोकने के लिए, लेकिन जब लार्ज क्वांटिटी में फ्लोराइड हम बॉडी में लेते हैं, यूज़ करते हैं, तो ये दांतों पर और बोनी स्ट्रक्चर्स पर वो डिपॉजिट हो जाता है, मल्टी कलर कलर जो स्ट्रक्चर्स डेवलप हो जाते हैं जिसको हम दांतों पर मल्टी ऐसे स्पॉट फॉर्म हो जाते हैं जिसको dental fluorosis बोलते हैं। तो इसमें हम बोल सकते हैं small amount of fluoride is necessary for a small amount of fluoride is necessary for the prevention for the prevention of dental caries. A small amount of fluoride is necessary for the prevention of dental caries. A small amount of fluoride is necessary for the prevention of dental caries. If large amount of fluoride is ingested into the body, it may deposit it on the teeth. अगर लार्ज अमाउंट में फ्लोराइड अगर कोई ले लेता है तो वो दांतों पर डिपॉजिट हो जाता है, फॉर्म और produce moulted enamel, this is moulted enamel and form moulted enamel, this is known as dental fluorosis, उसको बोलते हैं dental fluorosis. तो फिर से इसका एक्सप्लेन करें, small amount of fluoride is necessary to for the prevention of dental caries. A small amount of fluoride is necessary for the prevention of dental caries. If large amount of fluoride is ingested into the body, it may deposit it on the teeth, produce molted enamel. This condition is known as dental fluorosis. उस कंडीशन को हम बोल सकते हैं dental fluorosis. इसके बाद हम कंपाउंड स्टार्ट करेंगे, sodium fluoride. पहला जो कंपाउंड है वो sodium fluoride, इसका सिनोनिम अगर देखेंगे फ्लोरोसिड, फ्लोरोसिड ये सिनोनिम है। इसका केमिकल फार्मूला जो है N A F, sodium fluoride. और इसके यूजेस अगर देखें तो हम बोल सकते हैं it is use for preventing dental caries, कि dental caries को प्रिवेंट करने के लिए it is use as anti caries agent लिख सकते हैं कि इसको anticaries एजेंट करके यूज़ कर सकते हैं। It is also use to treat osteoporosis. Osteoporosis के ट्रीटमेंट में, ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर, के अंदर ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर में जो हड्डियां हैं, जो बोनी स्ट्रक्चर्स होते हैं वो नरम हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं, उसके ट्रीटमेंट में इसको यूज़ कर सकते हैं। It is also use for the fluoridation, fluoridation treatment of water. Fluoridation treatment जो वाटर का होता है उसके, उसके लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। It is also use as a cleaning agent, it is also use as a cleaning agent, इसको क्लीनिंग एजेंट करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसके यूजेज हैं। सबसे पहला यूज़ है it is use as anti caries agent, it is use as anti caries agent, it is use to treat the osteoporosis, इसको ऑस्टियोपोरोसिस के ट्रीटमेंट में यूज़ कर सकते हैं। Use for water fluoridation, water fluoridation में ट्रीटमेंट में यूज़ कर सकते हैं। It is also use as a cleaning agent, इसको जो है वो क्लीनिंग एजेंट करके भी यूज़ कर सकते हैं। इनकॉम्पेटेबिलिटी अगर इसकी देखेंगे, ये it is incompatible with calcium and magnesium salt, जो कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट के साथ ये इनकॉम्पेटेबल होता है। इसके बाद जो दूसरा कंपाउंड है वो stannous fluoride, जिसका सिनोनिम टिन फ्लोराइड है, stannous fluoride, स्टेनस जिसका जो सिनोनिम है वो टिन फ्लोराइड है, इसका जो सिनोनिम है वो टिन फ्लोराइड है। इसका केमिकल फार्मूला SnF2, इसको केमिकल फार्मूला इसका लिख सकते हैं। यूजेस के अंदर हम इसके यूजेस देखेंगे, it is use as anti caries agent, कि इसको as a anti caries agent करके यूज़ कर सकते हैं। It is also use in the controlling gingivitis, it is also use in controlling gingivitis, के मसूड़ों के अंदर पस फॉर्मेशन हो जाता है, उसके अंदर स्मेल आने लगती है, माउथ में स्मेल आने वाली लगती है, जिसको जिंजिवाइटिस बोलते हैं, तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। And it is also use in dental hyper sensitivity, के हाइपर सेंसिटिविटी को भी as a desensitizer, it is also use as a desensitizing agent, कि डिसेंसिटाइजिंग एजेंट करके भी उसको यूज़ कर सकते हैं। It is also use as anti microbial agent and use to remove the plaque, कि प्लग को रिमूव करने के लिए as a anti microbial agent इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसके अंदर stannous fluoride के यूजेज में यूज लिख सकते हैं। It is use as anti caries agent, it is also use in controlling gingivitis, gingivitis को कंट्रोल करने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही it is also use in hyper as a desensitizing agent, desensitizing agent करके भी इसको यूज़ कर सकते हैं। It is also use as a anti microbial agent and use to remove the plaque, plug को रिमूव करने के लिए, ख़राब दांतों के बीच में जो डिपॉजिट होता है उसको रिमूव करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से हम इसको यूजेज लिख सकते हैं। इसके बाद जो दूसरा कंपाउंड है, तो दूसरे कंपाउंड में dibasic calcium phosphate है। Dibasic calcium phosphate है जो C A H P O four जिसको लिख सकते हैं, C A H P O four, C A H P O four और दो मॉलिक्यूल इसमें वाटर के हैं। Dibasic calcium phosphate, calcium hydrogen phosphate इसका सिनोनिम है calcium hydrogen phosphate, dibasic calcium phosphate जिसका synonym calcium hydrogen phosphate, C A H P O four twice H two O, ये इसका केमिकल फार्मूला है। और इस it is it is use as a cleaning agent, as a dentifrices. Uses देखेंगे तो ये एज ए क्लीनिंग एजेंट हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ it is also use as a calcium supplement in pregnancy and lactation. Pregnancy के अंदर, लैक्टेशन के अंदर एज ए कैल्शियम सप्लीमेंट कर करके भी यूज़ कर सकते हैं। It is also use in rickets. Rickets के अंदर में भी इसको यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है और हड्डियों का डेवलपमेंट बराबर नहीं होता, बोन्स का डेवलपमेंट बराबर नहीं होता, तो उसमें उसके लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यूजेज में इसका it is use as a dentifrices in the form of paste और पाउडर, कि एज ए dentifrices इसको ये means cleaning agent in the form of paste और पाउडर, पाउडर फॉर्म में, पेस्ट फॉर्म में इसको यूज़ कर सकते हैं। It is also use as a supplement in the pregnancy and calcium supplement in pregnancy and lactation, के प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन के अंदर एज ए कैल्शियम सप्लीमेंट करके यूज़ कर सकते हैं। It is also use in rickets, rickets के अंदर में इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट है strontium chloride, strontium chloride जो दूसरा कंपाउंड है S R C C S R C L two, ये इसका फार्मूला है S R C L two, और इसके अंदर छः मॉलिक्यूल जो है वो वाटर के हैं। तो S R C L two ये strontium chloride, strontium chloride है S R C L two six H two O. और यूजेज में अगर इसके देखेंगे, it is use as a dentifrices, dentifrices means cleaning agent करके यूज़ कर सकते हैं। It is also use as a desensitizing agent, इसको डिसेंसिटाइजिंग एजेंट करके भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें ये दो इंपॉर्टेंट यूज़ है कि it is use as a dentifrices, it is also use as a desensitizing agent, it is also use as a desensitizing agent, it is it is also it is use as a dentifrices, it is also use as a desensitizing agent. इसके बाद जो नेक्स्ट कंपाउंड है वो zinc chloride है।
Zinc chloride, butter of zinc जिसको सिनोनिम बोलते हैं, सिनोनिम इसका butter of zinc, butter of zinc है। और केमिकल फार्मूला अगर देखेंगे Z N C L two, Z N C L two ये इसका केमिकल फार्मूला है। ए, हम अगर इसके यूजेस देखेंगे तो इसके यूजेस लिख सकते हैं। It is use as antiseptic and astringent. इसको एंटीसेप्टिक या एस्ट्रिंजेंट करके भी यूज़ कर सकते हैं। It is use as a antiseptic and astringent. It is also used as a desensitizing agent. It is also used as a desensitizing agent. It is also used as a mouthwash. Mouthwash करके भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और it is also use in the treatment of ulcer, fistula, और फिस्टुला के में के ट्रीटमेंट में और अल्सर के ट्रीटमेंट में इसको यूज़ कर सकते हैं। फिस्टुला के ट्रीटमेंट में और अल्सर के ट्रीटमेंट में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यूजेज में it is use as antiseptic and astringent, it is also use as a desensitizing agent, and it is also use as a mouth wash, and it is also used in the treatment of ulcer and fistula, and it is also used as a zinc supplement for maintaining good, good health. जो गुड हेल्थ को मेंटेन करने के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। It is also use for the development of immune system of the body. Immune system को डेवलप करने के लिए भी zinc chloride को यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसके यूजेज हैं, इंपॉर्टेंट यूजेज हैं। It is use as antiseptic and astringent, it is also use as a desensitizing agent for teeth, दांतों के लिए डिसेंसिटाइजिंग एजेंट करके यूज़ कर सकते हैं। It is also use as a mouth wash and it is also use in the treatment of ulcer, ulcer and fistula. Fistula के ट्रीटमेंट में इसको यूज़ कर सकते हैं। Zinc supplement for maintaining good good health, इसको यूज़ कर सकते हैं जिंक सप्लीमेंट करके। और it is also use for the development of immune system in the body. Body के अंदर इम्यून सिस्टम को डेवलप करने के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसके यूजेस लिख सकते हैं। तो ये कंपाउंड्स हैं और इससे dental products से रिलेटेड टर्म्स हैं। वहाँ जो क्वेश्चन, डिफरेंट क्वेश्चन हैं, जो अलग-अलग टर्म्स हैं, anticaries एजेंट है, dentifrices है, abrassives है, ऐसे इसके साथ साथ डिसेंसिटाइजर है, माउथ वॉशेज है, और उसके बाद tooth decay है। ये अक्सर एग्जाम में व्हाट आर tooth decay और dental caries है, एंड एक्सप्लेन dental fluorosis को एक्सप्लेन करने के लिए पूछता है। ये डिफरेंट टर्म्स हैं जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में के लिए से इम्पॉर्टेंट है।